दोस्तों, अगर आप लोग उधारी मधुमक्खी से लोन लेके डिफ़ॉल्ट हो गए हैं, आप लोग अगर ट्विटर में जाके वहाँ पे कुछ पोस्ट जो है वो अगर आप चेक करते हो, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि अब से जो है कंपनी थोड़ा सा अलग तरीके का जो है बर्ताव कर रहे हैं। जिस तरीके से जो है अगर आप बोलते हो कि RBI को टैग करते हो कि ये प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ रहा है इस कंपनी से, तो तुरंत जो है हमारी उधारी मधुमक्खी एप्लीकेशन रिप्लाई में दे रहा है कि हम लोग जो है RBI से रेगुलेटेड है, हम लोग इस तरीके का कोई भी कामकाज नहीं करते हैं। आखिर ये चीज जो है बोलने का कारण क्या है? तो थोड़ा सा research किया, research करने के बाद पता चला कि इसका जो है मेन जो भी रीजन है वो क्या है, क्यों इतना जो है बदल क्यों गया। यहाँ पे जो है ये सब बोल रहे हैं। मैं, मैं आपको एक पोस्ट दिखाता हूँ, वो पोस्ट में क्या लिखा है और उसका रिप्लाई में क्या मिला है वो भी आप लोग देखिए थोड़ा। उसके बाद आप लोगों के साथ जो है डिस्कस करूंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि सब्सक्राइब बटन जरूर से जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाले जो भी loan regarding information, tips and tricks जो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा आपको नोटिस नोटिफिकेशन के थ्रू इंस्टेंटली मिल जाएगा। चलिए मैं अपने फोन के स्क्रीन पे आप लोगों को थोड़ा सा जो है पोस्ट दिखा देता हूँ, उसके बाद जो है बताता हूँ कि क्या है मेन रीजन जिसके वजह से RBI का नाम सुनते ही ये लोग डरते हैं और ये सब स्टेप्स ले रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट में देख पा रहे हो, एक यूजर है, यहाँ पे लिखा है सर kreditbee का एजेंट बहुत परेशान कर रहे हैं, गाली गलौज कर रहा है, प्लीज हेल्प मी सर, एक मैं एक स्टूडेंट हूँ, नेक्स्ट ईयर मेरा एग्जाम है, इनकी वजह से जो है मेरा पढ़ाई नहीं कर पा रहा हूँ। टैग किया है किनको, RBI को टैग किया है और उधारी मधुमक्खी को टैग किया है। अब तुरंत जो है उनके तरफ से रिप्लाई आया है, क्या डियर नाम लिखा है यूजर का, we said to hear about your unfortunate experience, rest assured KreditBee is compliant with all industry norms and our agents have been properly trained not to engage in any coercive behavior under any circumstances. यहाँ पे बताया जा रहा है कि हम जो कंपनीज है टोटली जो है RBI का गाइडलाइंस फॉलो करते हैं और कोई भी गलत काम नहीं करते हैं। जिस तरीके से आपने बताया कि गाली गलौज कर रहे हैं, हम ऐसा काम करते ही नहीं है। नीचे ये भी लिखा है we request you to please share the screenshot of message and call recordings with us at email ID दिया गया है, we immediately look into it, thank you. तो यहाँ पे ये सब चीजें आप लोगों को इस तरीके का चीजें बहुत सारे एसएमएस को में देखने को मिलेगा। आखिर इतना बदलाव क्यों कि हम लोग इस तरीके का चीजें नहीं करते हैं, RBI का नाम सुनते ही ये लोग टोटली अलग तरीके का चीजें करने लग जा रहे हैं, मतलब ये लोग बोल रहे हैं कि हम ऐसा करते ही नहीं है, हम लोग शरीफ है। ये सब बोलने का कारण क्या है? तो मेन रीजन मैं आप लोगों को बता रहा हूं। कुछ महीने पहले एक न्यूज आया था, वो क्या है वो आप लोगों को दिखा देता हूं। यहाँ, यहाँ पे देखिए लिखा है RBI slaps Indian rupees 42 lakh penalty on Crazy Bee for harassment of borrowers. तो ये है मेन रीजन दोस्तों। RBI जो है 42 लाख रुपए का जो है क्रेजी बी को एक पेनल्टी के तौर पे चिपकाया है उनके मुंह पे। क्यों? क्योंकि उसने जो है हैरेसमेंट किया है बोरोवर्स को। अब डिटेल यहाँ पे थोड़ा सा नीचे देखिए, The RBI said that Crazy Bee failed to rein the collection agents and resorted intimidation of the customers during debit collection.
ठीक है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि क्रेडिट RBI की तरफ़ से ये बताया जा रहा है कि क्रेजी भी जो है, ये अपने कलेक्शन एजेंट की तरफ़ से जो भी इंफॉर्मेशन जिस तरीके का चीज़ें है वो फेल्ड हो जा रहे हैं उससे, ठीक है। तो कंपनीज़ आप लोगों को पता है ये जो टैक्स जा रहा है, टैक्स जा रहा है मतलब क्या है, RBI भी दिख रहा है, क्योंकि अगर कंपनी देख देख पा रहे तो RBI भी देख पा रहा है। अब RBI रिप्लाई नहीं देता है, लेकिन उनके पास ये कंप्लेंट जा रहा है, ये लोग देख तो रहे हैं ना, RBI पता तो चल रहा है उन लोगों की जो हम इस तरीके की चीजें कर रहे हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है penalties were slapped in exercise of power under various provision, powers के हिसाब से बताया गया है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि हैरेसमेंट कर रहा है एजेंट, जिसकी वजह से जो है बयालीस लाख रुपए का एक पेनल्टी चिपकाया गया है इस कंपनी के ऊपर। तो इसके वजह से जो है आप लोगों को इतना ज्यादा जो है चेंजेस देखने को मिल रहा है कंपनी की तरफ से कि हम लोग करता नहीं है, अंदर का चीज जैसा था वैसे ही है, लेकिन अगर वहां पे दिखाई दे रहा है कि हाँ इस तरीके का प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है, इतना RBI को टैग कर दे रहे हैं, तो कंपनी डर के मारे ये बोल रहे हैं कि हम लोग जो है टोटली साफ है, टोटली जो है यहाँ पे आप लोगों को बता दे रहा हूं कि यहाँ पे हमारा कंपनी इस तरीके का कामकाज नहीं करते हैं, बैड प्रैक्टिसेस में नहीं है कि हमारा एजेंट आपके घर पे जाके गाली गलौज करेगा या फिर इस तरीके का चीजें। तो ये सब जो है यहाँ पे इसीलिए बोला जा रहा है क्योंकि इनको जो है पहले से ही एक अच्छा खासा मोटी रकम का जो है एक नुकसान का सामना करना पड़ा था, बयालीस लाख रुपए का, ठीक है, आप लोग समझ सकते हो, ऑलमोस्ट हाफ सेंचुरी क्रॉस, मतलब जाने वाला था, क्रॉस नहीं हुआ। तो ये चीज जो है आप लोगों को समझना है, इसका फायदा आप लोगों को भी उठाना है कि आखिर ये अभी जो है आप लोगों को इतना सपोर्टिव तरीके से आप लोगों को देखने को मिल रहा है, तो आप लोग इसका फायदा क्यों नहीं उठा रहे हो। अगर आप लोगों के पास भी कुछ ऐसा कॉल रिकॉर्डिंग्स है जिसमें जो है वो लोग गाली गलौज कर रहे हैं, या फिर आपके पास ऐसा स्क्रीनशॉट्स है एसएमएस का जहां पे स्लैंग लैंग्वेज यूज कर रहे हैं, या फिर आपको धमकी दे रहा है, कृपया करके उसको आप स्क्रीनशॉट एक छोटा सा वीडियो के प्रूफ में आप बनाओ, उसको ट्विटर में जाके टैग करो RBI को, साथ ही साथ कंपनी को। आपका प्रॉब्लम जो है डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, मेरा गारंटी है, क्योंकि अभी के टाइम में ये सब चीजें देखने को मिल रहा है। आप लोगों का जो भी प्रॉब्लम है टोटली फिनिश हो जाएगा, मैं आप लोगों को लिख के दे रहा हूँ। दोस्तों अगर आप लोगों को इस तरीके का वीडियोस चाहिए तो प्लीज सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस करिएगा। सब्सक्राइब बटन जो है मेन है, अगर आप लोगों को इस तरीके का जो है और भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन न्यूज वगैरह चाहिए तो आप लोग प्लीज सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें मेरे साथ। दोस्तों तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।